हेलो एब्रिवान वेलकम तुमाय यूट्यूब चैनल इस्टेट्यू भासकर में आज आपके साथ कुछ इंपोर्टेंट कुश्चन्स विच इंपोर्टेंट फॉर आप आमें बेड एंट्रेंस बोड़न उनिवेसिटी के जो एंट्रेंस आ रहे और साथ इसाथ गौहार्ट उनिवेसिटी यह सारे पोर्शन में आपका जीएस का पोर्शन है उसका में वीडियो बनाया हूं तो आप लोग अच्छे से देखिएगा लास्ट तक बहुत सारे कुश्चन्स आपको क्लियर होंगे और यह आप मोक्टेस टाइप से ले सकते 50 कुश्चन का मोक्टेस है कितने राइट होते कितने रॉंग होते तो वीडियो करता हूं ओके फॉस्ट कोईशन हो वाज दाफ फॉर्ष फॉर्ण मिनिस्टर ऑफ इंडिया के फॉर्स्ट प्रिम प्रशा ज्वालाल नेहरू सर्दार बल्लभाई पतेल डॉक्टर वीर आंबेतकर चौरेक्ट फॉर्स्ट फॉरेंड मिनिस्टर एज फॉर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया इस वेरी मच इंपर्ड यह आपका बीड में आ था आया था जो गवाटी इंबस्टी का बीड हुआ था तो आप लोग नोट कीजिएगा इसको आप्शन में देखे राजंदर प्रसाद कौन थे हमारे जो constitution assembly था उसके president थे के प्रिसिजेंट कौन थे राजंदर प्रसाद और फर्स्ट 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 प्रेसिडट ऑफ इंडिया उस राजंदर प्रसाद याद रखेगा और सर्दार बलब भाई पटेल यह हमारे भारत के पहले होम मिनिस्टर थे बहुत ज्यादा काम किया था तो यह सारे पॉइंट्स आप याद रखेंगा नेक्स्ट कोईशन इस लोकेट इन विच इंडियन स्टेट माजुली कहां पर लोकेटेट है तो अप्शन देखिए आसाम वेस्ट वेंगल करनाटा उप्शन नमर वन आसाम इस दा करेंट इंसर मा और फर्स्ट वॉर्ड का फर्स्ट जो रिवार आइलेंड डिस्ट्रिक वी माजुली है किसी रिवर आइलेंड डिस्ट्रिक को रेकोगनाइज देने वाला भी मिलनी वाला भी माजुली को ही है तो यह सारा भी आप याद राखे Aquí next question उचे पर देशक प्रदेश के सीम अभी कौन है वह है आपके प्रेमा हंडू प्रेमा हंडू इंपोर्टेंड प्रेमा हंडू नेक्स्ट कोईशन ता काजिरोंगा नेशने पार्ग नोन फोर इट्स वान होन राइनोस्वराजी सिटुएट इन असाम कहा पी सिटुएटेट है गोला घाट जोरहाट डिप्डुगाट कामरूप तो करेक्टन सारी ऑप्शन नमर वन गोला घाट ओके बेरी मच इंपोर्ट नेक्स्ट कोईशन हो वाज नोन इस डाइरन में आफ इंडिया इंडिया किने कहा जाता है सर्दार बल्लबाई पतेल महात्मा गांधी जवहला नहरु सुबास चंडर बोस्ट सो करेक्टन से ऑप्शन वन सर्दार बल्लबाई पतेल इनको क्या कहा जाता है बिसमार्क ओफ इंडिया भी कहा जाता है और इनको आइरन में आफ इंडिया भी कहा जाता है बेरी मच इंपोर्टेंट नेक्स्ट कोईशन दा रेड़ फोट लाल कि लाइन डेली वाज बीड़ बाई हुच मुगल एंपर रेड़ फोट किने बनाया था किन लोगों ने आगबर जहांगीर सहा जहान ओर उंगल जेब सो करेक्ट एंसर इस ऑप्शन नमर सी सहा जहान सहा जहान ये बनाया था याद रखेगा वरी मच इंपोर्टेंट है नेक्स कोईशन दा करेंसी ऑफ जापान इसको जापान के जो करेंसी है उसे क्या कहा जाता है येन वान रूपी वान येन ओके इस आपनी करेंसी नम क्या है येन वेरी मच इंपोर्टेंट याद रखेगा नेक्स कोईशन विच प्लानेट इज अल्सो नोन एज रड़ प्लानेट रड़ प्लानेट किसे कहा जाता है वहनास मार्स जूपिटर सेटान सो करेक्ट एंसर ऑप्शन नमर बी मार्स इसको रे image import next question the headquarter of United Nations is located in United Nations headquarter कहा है Newark USA Geneva Switzerland Vienna Austria Paris France so correct answer option number one Newark USA next question who was the author of the book the great Indian novel the great Indian novel किनो ने लिखा था R.K. Narayan, Arundhati Roy, Sashitharur, Vikram Seth so 10th का correct answer का option number C Sashitharur, Sashitharur ने लिखा था यह book the longest river in India is longest river कौन सा है यमुना, गोदावरी, गंगा, ब्रहमपुत्र, so correct answer is Ganga इसका लेंग्ध कितना है 25 25 25 पच्चिस सो पच्चिस किलोमेटर है यह आप याद रखेगा next question who is known as the Bismarck of India, Jawaharlal Nehru, B.R. Ambedkar, Mahatma Gandhi, Sardar, B.R. Ambedkar, Bismarck of India किसे कहा जाता है, Jawaharlal Nehru, B.R. Ambedkar तो correct answer option number D, Sardar, B.R. Ambedkar, इनको क्या कहा जाता है, Bismarck of India, option में Mahatma Gandhi है, Mahatma Gandhi हमारे Father of Nation है और इन्होंने बहुत सारे किताबे लिखे जैसे न्यूस्पेपर यंग इंडिया, स्वराज, स्वराज यह सारा किन्यों ने लिखा था, वो लिखा था, Mahatma Gandhi ने, next question, the Indian National Congress founded in which year, Indian National Congress का found क्या गया था, easy question, 1885 और इसके first president कौन थे, उमेश चंद्रबेनर जी, उमेश चंद्रबेनर जी और इसके पहले secretary कौन थे, A.O. Hume, A.O. Hume, okay, A.O. Hume को क्या कहा जाता है, father of INC, A.O. Hume को क्या कहा जाता है, father of INC, okay, और इस time पे जो गवर्नर जेनर कौन था, वो था, Lord, Lord Dufferin, okay, Lord Dufferin, you must remember this, Lord Dufferin, next question, the first woman prime minister of India was, woman prime minister India कौन थी, इंद्रा गांधी, शरुजणी नाइडू, प्रतिवा पाटिल, इंद्रा गांधी, इंद्रा गांधी, उके, इंद्रा गांधी was the first woman president, और शरुजणी नाइडू, first Indian woman INC president, okay, first Indian woman INC president कौन है आपका, शरुजणी नाइडू, यह आप याद रखेगा, और प्रतिवा पाटिल, first Indian woman president कौन है, प्रतिवा पाटिल, यह सारे आप याद रखेगा, next question, the famous Indian monument Taj Mahal was built by Mughal emperor in memory of his wife, किनों ने बनाया था, अकबर, जहांगीर, साहा जहान, औरोंगा जेप, so easy question, C, साहा जहान, अकबर कौन थे, मुगल सामराज जाके स्रेष्ट राजा थे, okay, one of the finest king of Mughal kingdom, which Indian state is known as land of five rivers, कौन से state को land of five rivers कहा जाता है, पंजाब, राजस्थान, हरियाना, महाराष्ट, correct answer option number A, पंजाब, पंजाब को कहा जाता है, land of five rivers, next question, the Bhakranangal dam, one of the largest dams in India is built, which of the following river, तो Yamuna, Godavari, Ganga, Sutlej, so correct answer option number D, Sutlej, Sutlej को ही, Sutlej नदी के उपर ही बनाये गया था, the currency of Bangladesh is called Taka, rupees, peso, dollars, so correct answer option number one, Taka, the Indian space research organization was founded in which year, Indian research research, 1969, 1975, 82, 90, so correct answer option number C, option number A, 1969, इसका headquarter कहां पे है, Bengaluru, Bengaluru, very much important, यह भी आप याद रखी, next question, which state is known as land of rising sun in India, land of rising sun, किसे का जाता, औरनाचल प्रदेश, Assam, Megalaya, Manipur, so correct answer option number A, औरनाचल प्रदेश, land of rising sun कहां जाता है, next question, उच्छे था following, not a factor of production in economy, factor of production कौन सा नहीं है, land, labor, money, capital, so correct answer option number C, money, money is not a factor of production, gross domestic product measures the total value of all countries border in specific period, 22 का correct answer होगा, आपका option number A, goods and service, क्या होगा, goods and service जितने भी produce होते हैं, specific border के अंदर, उसको क्या कहा जाता है, GDP कहा जाता है, gross domestic product, next question, inflation occurs when, inflation कम होता है, जब, the money, the economy is growing too slowly, the government prints too much money, the exchange rate of stable taxes are lowered, option number B, the government prints too much money, B is the correct answer, next question, which of the following is an example of fiscal policy, कौन साइब फिस्केल पोलिशी क्या example है, decreasing interest rates, buying government bonds, reducing government spending, selling foreign currencies in the market, so correct answer होगा, option number C, reducing government spending, इसको क्या example है, आपका fiscal policy कहा, 27, the main objective of monetary policy is to control inflation, increase government spending, encourage imports, reduce employment, so 27, option number 1, control inflation, inflation control करने के लिए ही, monetary policy में, policy का main objective है, जो की, RBI चलाता है, RBI monetary policy निकालता है, याद रखेगा RBI, monetary policy कौन निकालता है, RBI, next question, which economic indicator reflects the overall health of the job market in an economy, कौन सा indicator, inflation rate, GDP growth rate, unemployment rate, consumer price index, so, correct answer is option number C, unemployment rate, next question, the law of demand states that all other factors being equal, when the price of a good or service increases, so, कौन सा लिए है, quantity demanded decreases, quantity demanded increases, quantity supplied decreases, quantity supplied increases, 29, correct answer option number 1, quantity demanded decreases, next question, which market structure is characterized by a single seller with specific control over the market, so, 30 का कौन सा होगा, right, perfect competition, monopoly, monopolistic competition, oligopoly, so, किसा क्या होगा, monopoly, option number B, 31st question, when a country specializes in producing goods or services in which, it has a comparative advantage and trades with other countries, it is following, so, 31st का जो correct answer होगा, option number 3, free trade policy, क्या होगा, free trade policy, FTA, FTA, जहां कि कोई भी country का जो, एक specialized, जो की एक comparative होता है, तो उन लोगो क्या कहाँ जाता है, free trade policy, 32, which organization responsible for regulating international trade, and resolving trade disputes between countries, so, इसका option क्या होगा, IMF, World Bank, World Trade Organization, United Nations, correct answer होगा, option number C, WTO, इसका establishment का बहा था, 1st January 1995, okay, 1995, very much important, याद रखेगा, और इसका headquarter कहाँ पर है, आपका Geneva, Switzerland, Geneva, Switzerland, this is very much important, याद रखेगा, next question, 33, what does the term capital flight refers to in economics, capital flight का मतलब क्या है, the outflow of foreign investment from a country, the migration of highly skilled labor to other countries, इसको क्या कहा जाता है, brain drain, okay, brain drain, अगर कोई भी highly skilled लोग, यहाँ से US चले गया, आपका European country चले तो इसको क्या कहा जाता है, आपका brain drain, the transfer of financial resources from private to public sector, the movement of funds out of a country's financial system, so उसको क्या कहा जाता है, option number D, capital flight, the movement of funds of a country, country's financial system, तो उसको क्या कहा जाता है, आपका, the movement of capital flight, the human development index, HDI is a composite index that measures, क्या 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 मिजरी करता है, economic growth, standard of living, education and health indicator, gross national product, यहाँ पर आपका, कौन सा, कौशन में बोला गया, कौन सा the human development index, कौन सा जो मिजर नहीं करता हो, कौशन थोड़ा गलत है इसमें, कौन सा मिजर नहीं करता, which is not measured, तो इसमें economy growth करता है, standard of living करता है, education and health indicator करता है, लेकिन GNP नहीं करता है, यह आपका correct answer, option number D, GNP is not measured by HDI, HDI का थोड़ा history जान लेते हैं, 1990, it was established by Pakistan, one of the finest economists, Maybubul Haq, and यह आपका UNDP, United Nation Development, UNDP इसको क्या करता है, आपका, निकालता है, और इंडिया का जो presently rank कितना है, 190 में से 132, very much important, आप पूछ सकते हैं, exam में की, 190 में कितना है, तो 132, ओके, इसका correct answer, option number D, question थोड़ा गलात है, next question, 35, what is the primary objective of the World Bank, World Bank का primary objective क्या है, promoting international trade, providing financial aid to developing countries, maintaining global peace and security, stabilizing exchange rates, so correct answer, option number D, providing financial aid to developing countries, next question, the concept of opportunity cost is the best defined as, so 36 का, option देखे, the cost of a product in terms of money, the highest valued alternative that must be forgone when a choice is made, the total cost of production in a firm, the cost incurred when a firm faces increasing returns of fiscal, so इसका correct answer, 36 का, option number B, the highest valued alternative that must be forgone when a choice is made, next question, which of the following is not a characteristic of a developed country, sorry, developed economy, high standard of living, advanced infrastructure, low unemployment rate, high level of industrialization, so 37 का जोकी, correct answer होगा, आपका option number C, low unemployment rate नहीं होता, जिसका developed economy है, they have high standard of living, S.R.S. सब अच्छे होते हैं, which exchange rate regime allows the value of currency to be determined solely by the market forces of supply and demand, fixed exchange rate, managed, pegged exchange rate, floating exchange rate, so 38 का जोकी, option number D, floating exchange rate, okay, next question, the term stackflation refers to a situation where an economy experiences high inflation and high unemployment, low inflation and low unemployment, high inflation and low unemployment, and low inflation and high unemployment, so correct answer is option number one, high inflation and high unemployment, what is the main function of the International Monetary Fund, IMF, IMF का main क्या है, promoting international trade, providing long term loans to developing countries, maintaining fixed exchange rate, providing financial assistance to countries facing balance of payment crisis, so इसका correct answer is option number D, जो recently Sri Lanka also taken loan from IMF, which also suffered from balance of payment crisis, okay, next question, which of the following is not a tool used by the Central Bank for monetary policy, options are open market operations, reserve requirements, foreign exchange interventions, and taxation, so इसका correct answer होगा, 41 का D, तो की, तो की तक्सेशन, तो टक्सेशन यूज नहीं करता हो, next, the total value of a good, all good and services produced by the resident of a country, regardless of their location, is measured by gross national product, gross domestic product, net national product, net domestic product, इसका correct answer वोको 40 second का A, GnP, GnP, मतलब क्या है कि अगर इंडिया के बाहर भी कोई इंडियान कुछ produce करता है तो उसको count किया जाता है GnP में, okay, GDP only the mainland इंडिया के border के अंदर ही, जितना भी goods and services प्रोड़ाशन होता है उसको क्या बोलता है GDP, so correct answer option number 1, next question, which type of unemployment occurs due to the changes in business cycle such a recession, structural unemployment, frictional unemployment, seasonal unemployment, cyclical unemployment, so 43 का correct answer का option number D, okay, cyclical unemployment, next question, the fundamental rights guarantee to Indian citizen are borrowed from which country's constitution, कहां से borrow किया गया है, options are United Kingdom, United States of America, France, Australia, correct answer option number B, U.S. U.S. से हम लोगों ने बहुत सारे चीज़े लिया है, जैसे judicial review, उसके बाद preamble, उसके बाद fundamental right, ओके ये सारे लिये है, उसके बाद UK से हमने लिये है, single citizenship, याद रखेगा single citizenship, उसके बाद जो parliamentary form of government अभी चल रहा है, वो हमने कहां से लिया था, UK से लिया था, याद रखेगा France से हमने लिया था, आपके बहुत सारे जैसे France से हमने लिया था, fraternity, सेकुलरिजम ये सारा जो concept है, उसके बाद next आपका Australia, Australia से हमने लिया था, concurrent list, जो concurrent list है वह हमने कहां से लिया था, और साथी साथ फ्रांस ने आइलेंड से लिया था DPSP याद रखेगा डारेक्टिब पिलिपल प्लाइट पॉलिसी उसके बाद आपका जो प्रिसिडेंट अलसो बोरोड फ्रों आइलेंड तो आपका जो मतलब जो आपका रशिया है रशिया से लिया था फाइव यह प्लान औ आपका जो fundamental duty okay fundamental duty अलसो बोरोड फ्रों रॉच्या नेस्ट क्वेशन उच्छ फ्लूइब इन इन फोर्णाजेशन इंडिपेंडेंग्टिशन इंडिशन इंडिशन और शुप्रीम कोट आद था इन आपका अप्शन नम्र दी और प्रट फ्रीज आपका क्या है फंडमेंट 2nd Amendment, next question, who is the ex-official chairman of Rajya Sabha, ex-official chairman Rajya Sabha, who is the president of India, vice president of India, prime minister of India and speaker of Lok Sabha, so correct answer is option number B, vice president of India, next question, how many members are nominated to Rajya Sabha by the president of India, easy question, 10, 12, 15, 20, so correct answer is option number B, 12, next question, which article of Indian constitution deals with the right to education, 21, 24, 29, 29, 21A, so correct answer is option number D, 21A, which the president of India can declare financial emergency under which article of Indian constitution, 352, 356, 360, 370, correct answer is option number C, 360, which financial emergency, now in India has not been lagoon नहीं हुआ है, ओके, तो 356 क्या है आपका state emergency, अगर कोई कहां पर जदी law and order का problem हुआ तो state emergency लगा जाता है, आपका president द्वारा 356, 352 आपका national emergency, national emergency अभी तक इंडिया में तीन बार लगा है, याद रखेगा, three times, याद रखेगा, नेक्स question, the Comptroller and Auditor General of India appointed by whom, कान अपका प्रेजिट of India, Prime Minister of India, Chief Justice of India, Parliament of India, correct answer is option number one, President of India, next question, the idea of concurrent list in Indian constitution is borrowed from which country, Canada, United States of America, Australia, Ireland, so correct answer option number C, Australia, next question, which amendment to the Indian constitution made education a fundamental right for children aged 6 to 14, so consignment था आपका 86th amendment, तो यह थे questions, do comment आपके कितने score आया है, so thank you for watching, have a nice day.